फरीदाबाद में आज तेज रफ्तार के कहर ने एक यूवक की जान ले ली मामला फरीदाबाद की पाली गुरुगराम रोड का है जहां आज सुभे एक पती अपनी पत्नी को बाइक पर बिठा कर पती उसे जूटी के लिए फैक्टरी छोड़ने जा रहा था तब ही सामने से आये तेज रफ्तार चार पहिया वहान ने उसे टकर मार दी जिसके चलते दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए पत्ने के मुताबिक घटना के बाद उसकी मदद करने के लिए कोई भी नहीं आया घटना के काफी देर बाद एक पूलिस कर्मी मोके पर पहुचा जिसने उन्हें एक ओटों में बिठा दिया इसके बाद वह खुद अपने पती को लेकर फृदाबाद के सीविल अस्पताल बादशाहा खान पहुची लेकिन तब तक उसके पती की मोध हो चुकी थी वही टकर मारने वाला वाहन चालक अपने वाहन को लेकर फृदाबाद के सीविल अस्पताल बादशाहा खान में इलाज चल रहा है तो वही मृतक के शव को पोस्ट माटम के लिए रखवा कर पूलिस नियागी की कारेवाही शुरू कर दी है वही जांच अदिकारी विद्या नंद ने बताया कि दुरघटना के बाद आरोपी वाहन चालक मोके से फरार होने में काम्याब हो गया उधर उसकी धरपकड के लिए पूलिस कारेवाही कर रही है कि महां पर मजरू हाजर नहीं है जो उसके बाद में वीके से रुख का पराप्त हुआ कि दो एक लेडिज वैए एक जैंट्स का अक्सिडेंट हुआ है जिसमें जैंट्स की दोराने लाज मोत हो चुकी है जो गाड़ी का अभी से कोई आता पता नहीं है कर्वाई बट्राशक करें मियर्त है किमि मतष का नम है कितनी दूके पर जोड़ने की है तक्र हमने शापने के बता रहे हैं लेकिन काड़ी का हम इसे कोई आता पता निहीं है क्या कारवाई कर रहे पुलिस सभी पुलिस ने मुगदमा दरज कार दिया इसका और कारवाई चार दिया तेंक यू चार्जेस फ्री और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुख करें